हेलो एवरीवन, इस वीडियो में देखने वाले हैं हम थर्ड प्रॉब्लम integration का। तो हमें यहाँ पे गिवन है sine x sec x d x, इसका integration हमें फाइंड करना। तो यहाँ पे ध्यान से देखो ना, तो साइन का डेरिवेटिव फाइंड, अगर हम साइन को एज्यूम करें तो साइन का डेरिवेटिव में सेक नहीं आता है, ना ही सेक के डेरिवेटिव में साइन आता है। तो हम क्या करेंगे, जब भी कुछ समझना है ट्रिग्नोमेट्री में तो टर्म्स को साइन और कोस के टर्म्स में चेंज कर लिया करो। तो यहाँ पे भी हम यही करेंगे, जो सेक एक्स सेक एक्स है हमें पता है रेसिप्रोकल आइडेंटिटी का यूज़ करो। सेक एक्स की जो वैल्यू होती है रेसिप्रोकल आइडेंटिटी से वो होती है one over cos x d x. अब चेक करो क्या कोस के डेरिवेटिव में साइन आता है, बिल्कुल आता है, ठीक है। इस तरह से सब्स्टिट्यूशन का पता लगाते हैं कि उसके डेरिवेटिव में वो चीज़ आती है या नहीं। तो कोस के डेरिवेटिव में देखो साइन का लेने से कोई फ़ायदा नहीं, जो चीज़ न्यूमरेटर में अगर उसका डिनोमिनेटर में लाना है उसको नहीं करना है। हमेशा ऐसा एज्यूम करना कि वही सेम फंक्शन न्यूमरेटर में आ जाए, तो कोस का डेरिवेटिव साइन आ जाएगा जो कि न्यूमरेटर में है। तो हम एज्यूम कर लेंगे इसको, यहाँ पर u is equal to cos x। तो इसका डेरिवेटिव निकालो, डी यू का तो वन डी यू हो जाएगा, u का डेरिवेटिव होता है वन डी यू, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ वन डी यू। कोस का डेरिवेटिव होता है नेगेटिव साइन एक्स इंटू लिखना पड़ेगा डी एक्स। हमें चाहिए केवल डी एक्स की वैल्यू, ठीक है, मैं हमेशा डी एक्स निकालता हूँ। तो यहाँ से बस डी एक्स के लिए सोल्व कर लो, तो ये नेगेटिव में है तो यहाँ से आ जाएगा d u over negative sine x d x. तो हमारे पास दो सब्स्टिट्यूशन है जो हमें पुट करने हैं, एक तो u is equal to cos x और दूसरा d x is equal to d u over negative sine x. तो इन दोनों को उठा के बस integration में पुट कर दो। साइन एक्स ये कुछ नहीं एज्यूम किया है तो उसको ऐसे ही छोड़ो, वन ओवर कोस एक्स की जगह है u और डी एक्स की जगह है कितना, d u over negative sine x. देखो यहाँ पे एक्स वाले टर्म का कैंसिल हो जाएंगे, तो कर दो इनको कैंसिल, ये कैंसिल, नेगेटिव साइन को मत भूल जाना, इसको मैं बाहर ले लेता हूँ।
Negative one over u d u, ये टर्म्स बचे। वन ओवर यू का तो integration हमें पता है, वो होता है L N negative L N absolute के अंदर लिखा जाता है यू, ठीक है, प्लस सी। उसके बाद हमारा क्वेश्चन जो था एक्स के टर्म्स में था, तो हमें यू को हटाना पड़ेगा। तो यू की जगह हमने क्या एज्यूम करा था, ध्यान से देखो, यू की जगह था कोस एक्स। अगर ध्यान से देखो जो क्वेश्चन था वो टेन एक्स ही लिखा था एक तरीके से, ये टेन एक्स ही तो लिखा, साइन एक्स सेक एक्स, तो साइन ओवर कोस एक्स हो जाएगा, ये साइन एक्स, साइन ओवर कोस होता है टेन एक्स, यानी हम टेन एक्स का integration फाइंड कर रहे थे। तो टेन एक्स का भी हमें फॉर्मूला पता लग गया, वो होता है negative L N cos x plus c. तो बुक्स में एक तरीके से लिखा रहता है, इस नेगेटिव साइन को वो गायब कर देते हैं, ठीक है। देखो कैसे करेंगे, कुछ नहीं, बस एक integration वो लॉग फंक्शन की प्रॉपर्टी यूज़ करनी है। एक तो ये आंसर है, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला शायद बुक में ना मिले। दूसरा होता है, मैं यहाँ पर लिख के देता हूँ, ठीक है। ये जो एब्सोल्यूट साइन है जब लॉग के अंदर जाता है, ठीक है, तो वो पावर में जाता है उसकी। देखो यहाँ पे कैसे, अगर कोई चीज़ लिखी हुई है इस, इस टाइप से a into L N B, तो इसका मतलब क्या, मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ, ये जो टर्म्स है बाहर वाला integration के, तो ये जाता अंदर वाले की एक्सपोनेंट पे। ये लॉग की प्रॉपर्टीज है, ठीक है, लॉग फंक्शन की। इसी तरह से ये जो नेगेटिव है, ये नेगेटिव का मतलब क्या, नेगेटिव वन, तो ये भी क्या जाएगा अंदर वाले फंक्शन की पावर, तो ये कितना हो जाएगा। अब मैं वैसा आंसर निकाल के दिखा रहा हूँ जैसा बुक में दिया होता है, ठीक है, इसलिए बताता हूँ कि किसी को दिक्कत ना आए कि ये आंसर कहाँ से अजीब सा आ गया। तो यहाँ पर आ जाएगा ये, इसकी पावर नेगेटिव वन, ठीक है, ये वन नेगेटिव का मतलब क्या, नेगेटिव वन प्लस सी। इसको सिंप्लीफाई कर लो। ये नेगेटिव एक्सपोनेंट का मतलब क्या है, मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ, वन ओवर कोस एक्स लिख सकता हूँ इसको ऐसे, ठीक है। जब भी पावर को पॉजिटिव बनाना होता है तो उसको उस टर्म को डिनोमिनेटर में ले आते हैं। तो वन ओवर कोस एक्स जो होता है वो होता है सेक एक्स, ठीक है, रेसिप्रोकल आइडेंटिटी से। तो ये वाला फॉर्मूला बुक्स में मिलेगा, ठीक है, ये वाला बुक्स में।
तो डेरिवेटिव integration जो होता है टेन का, चाहे ये कर लो या ये कर लो, ठीक है, ये बुक्स में मिलता है, ये वाला आंसर जो मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ से एक बात समझ आ गई, जो हमारा क्वेश्चन था साइन एक्स सेक एक्स जो कि टेन एक्स ही था, उसका integration होगा negative L N cos x plus c, ठीक है। जो बुक्स में दिया रहता है टेन एक्स का integration वो होता है L N sec x plus c, ठीक है। अगर जो क्वेश्चन आएंगे मैं, मैं जो यूज़ करूँगा यही फॉर्मूला यूज़ करूँगा नेक्स्ट। आई होप आप लोगों को ये सब समझ आया होगा, ठीक है। इन सब नोट्स बनाते चलना और नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट प्रॉब्लम के साथ।